दोस्तों, आप में से ज़्यादातर स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम आती है कि यार सर kinemaster तो हम यूज़ करते हैं क्योंकि सर आपके कोर्स में हर जगह kinemaster के बारे में बहुत सिखाया जाता है भैया कि मोबाइल से जो है आप पूरा जो क्या कर सकते हो, वीडियो को अच्छी एडिटिंग कर सकते हो, जिससे कंप्यूटर से भी अच्छी एडिटिंग हो। लेकिन सर इसमें एक फ़ीचर्स है, म्यूज़िक का फीचर आ जाता है, ऑडियो का लाइब्रेरी जिसमें मीडिया लाइब्रेरी आती है, जहाँ पर बहुत सारी म्यूज़िक्स गिवन है और जिसे हम यूज़ करते हैं तो हमारे चैनल्स पर कॉपीराइट कई बार आए हैं। ये सवाल मेरे एक सब्सक्राइबर्स हैं, एक लाख से ज़्यादा इनके सब्सक्राइबर्स हैं, उन्होंने मुझसे पूछा है और इनफैक्ट आप में से कई लोगों के सवाल थे, तो मैंने कहा चलो इस पर डिटेल वीडियो समझाई जाए। तो इसे जब आप समझते हो तो सबसे पहले ना आपको सी समझना पड़ेगा, कॉपीराइट का मतलब कि किसी भी चीज़ की एक कॉपीराइट होती है। तो जितने भी kinemaster में वीडियोज़ हैं उन सब की कॉपीराइट किसके पास है? kinemaster वालों के पास है, राइट। तो अगर आप अगर आप जितने भी इसके अंदर प्रोडक्ट्स हैं वो यूज़ करेंगे, इनफैक्ट मैंने इनकी टीम से भी बात की तो उन्होंने मुझसे प्रॉपर कहा, क्योंकि ऑब्वियसली जब आप, मैं आपको सीधी सी बात है, मेरा देखो हर एक का बिजनेस है, कोई बंदा अगर एम एस एक्सेल सिखा रहा है तो एक्सेल की कंपनी उससे कॉन्टैक्ट करेगी, मैं जो है वो रिकॉर्डिंग सिखा रहा हूँ, एडिटिंग सॉफ्टवेयर्स बता रहा हूँ किस तरीके से मोबाइल से एडिटिंग करेंगे, तो ऐसी टीम मुझसे कनेक्ट रहती है। तो सिंपली उन्होंने कहा कि देखिए सर, दो चीज़ें ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। पहली चीज़, अगर आपने हमारा ऐप लिया हुआ है, इसके अंदर जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उसे आप फ्रीली यूज़ कर सकते हैं, हमारा कॉपीराइट है, आप इसे यूट्यूब पे यूज़ कर सकते हैं। सेम ऐसा जैसा वीडियो ब्लॉग्स डॉट कॉम जब आप यूज़ करते हैं, वहाँ बहुत सारे वीडियो फुटेज होते हैं, है ना। वीडियो ब्लॉग्स में अंग्रेज टेंशन में होता है, आप उसकी वीडियो उठाते डाल देते हैं। एक बंदा दौड़ रहा होता है एकदम फुल मस्ती में, आप उसको डाल देते हैं। सन है ना ऊपर रेज हो रहा है, आप उसको डाल देते हैं। सनसेट होता है वो डाल देते हैं, टाइम लैप्स होता है वो डाल देते हैं। आप भी डाउनलोड करते हैं और आप जैसे हजारों लोग डेली डाउनलोड करके यूट्यूब पे वीडियो चढ़ाते हैं। कहाँ है कॉपीराइट में, है ना। वॉइस ओवर वाले ज़्यादा करते हैं ना, या मैं आपको दिखा देता हूँ अभी वीडियो पे, जैसे देखो एक बंदा है जो अभी एकदम दौड़ रहा है, अब ये मैंने वीडियो ब्लॉक किया, हमारे पास लाइसेंस है, अब ऐसा सबके पास लाइसेंस है, हर कोई उठा उठा के डाल रहा है, तो उसमें कॉपीराइट नहीं आएगा। अगर बाय मिस्टेक आ जाता है तो आप डर जाते हैं, तो बाय मिस्टेक आया है तो you can at a time उसको आप रिजॉल्व के लिए डालेंगे वहाँ पे कॉपीराइट क्लेम को कि नहीं भैया ये हमारा kinemaster है, वो आपका रिजॉल्व भी हो जाए। कुछ लोग बदमाशी करते हैं, दोबारा से डाल देंगे, बहुत सारे चैनल वाले आजकल फेक आते हैं, बीच में देखा था आपने कितना स्ट्राइक स्ट्राइक चल रहा था, तो वैसे लोग डालना शुरू कर देते हैं और उन उन वजह से आपके चैनल पर स्ट्राइक आ जाती है या मान लीजिए क्लेम आ जाता है जिसे आप रिजॉल्व कर सकते हैं। तो पहली बात, जितने भी लोग kinemaster प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं फ्रीली आप यूज़ करो, बहुत अच्छे से हमने भी अपने कोर्स में डिटेल किया हुआ, अच्छे से समझाया हुआ है आपको कि किस तरीके से आप kinemaster को अच्छे से चलाएंगे, यूज़ करेंगे, सब कुछ बताया है मैंने और मैं ये सिखाता भी हूँ। और प्रॉपर डिटेल, एक भी कंफ्यूजन आपके माइंड में नहीं रहनी चाहिए कि कोई भी म्यूजिक पे कॉपीराइट आएगा या क्लेम आएगा, आप इसे फ्रीली यूज़ कर सकते हैं, कोई क्लेम इसमें नहीं आना है। अब दूसरा जो सवाल है मेरा, ये तो एक कॉपीराइट क्लेम हो गया, साथ में एक सवाल था कि आपको पता होगा, आपने स्टोरीज देखी होगी थोड़ी बहुत, कि मैं बहुत मेहनत से, एक इंसान का एक सपना होता है अपना एक स्टूडियो बनाना, उसमें लोग बैठेंगे, काम करेंगे। शुरुआत मैंने, आप एक पिक्चर दिखा देता हूँ कैसे करी थी एक छोटा सा एक हॉस्पिटल कह लीजिए वहाँ बन बना था और बगल में एक, एक तकरीबन आठ बाय सात का एक आठ बाय दस का एक कैबिन था जहाँ हम तीन चार लोग बैठ के पहला ऑफिस लिया था मैंने। और हमने शुरुआत में एडिटिंग रिकॉर्डिंग तो खैर मैं अपने घर पे ही करता था क्योंकि वहाँ हो नहीं पाती थी, वहाँ से करी। फिर मैंने दोबारा अपना एक बिल्डिंग जो थी मेरी उसमें एक फ्लैट था, मैंने वहाँ पर बनाना शुरू किया। तकरीबन ये चार सौ स्क्वायर फुट का था, वहाँ पर हमने शुरू किया। और अब मैं एक अच्छी खासी ह्यूज इन्वेस्टमेंट लगा के मैं एक अपना ऑफिस दो फ्लोर तीन फ्लोर कह लीजिए पूरा छत भी अब बनाने जा रहा हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि अगर आप चाहते हो कि क्या उसका बजटिंग रहा, क्या उसमें डेली वर्क्स रहे, जिससे आपको पता हो कि एक स्टूडियो बनाने में, एक वर्क स्टेशन बनाने में कितना खर्चा आता है, कैसे बनाया जाता है, क्या एक यूट्यूबर बना भी सकता है या नहीं, तो वाकई मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ उसकी जर्नी। तो अभी फ़िलहाल जो है वहाँ कंस्ट्रक्शन जो मेनली जो है वो राज मिस्त्री जिसे कह लीजिए, जुनाई और तोड़ाई का काम चल रहा है उसमें, और बाकी जो चीज़ें हैं जैसे कैमरा सेटअप सारी चीज़ें अगर आप देखना चाहते हो तो यहाँ पर मैं डेली या ऑल्टरनेट डेज पे एक वीडियो डालूंगा। हर चीज़ की प्लानिंग, जब फर्नीचर वर्क होगा, कभी उसमें इलेक्ट्रिक वर्क होगा, कभी सीसीटीवी वर्क होगा, कभी लाइक फॉल सीलिंग वर्क होगा, कभी है ना, कभी फ्लोरिंग का वर्क होगा। तो अगर आप ये सारा देखना चाहते हैं, आर्किटेक्ट जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनका पूरा काम, प्रसाद सबसे पहले तो थैंक यू कहना चाहूँगा मेरे जो हमारे पर्सनल मेंटोरशिप के स्टूडेंट हैं, कोई पैसे उन्होंने नहीं लिए तो मैं ऑनेस्टली बोलना चाहूँगा, और उन्होंने इतनी मेहनत करके इतना अच्छा डिज़ाइन बनाया प्रसाद ने, hats off to you brother. सबसे पहले तो आपको दूंगा कि अपने पैसे भी मुझे दिए और आप मेरे लिए काम भी कर रहे हो, मतलब आपको भी हंसी आ रही होगी, बट बहुत अच्छा लगा आपकी ये डेडिकेशन देख के। कहीं ना कहीं मैं आपको ये ज़रूर इसका जो है रिवॉर्ड मैं दूंगा, और पता नहीं कैसे दूंगा, दे भी पाऊंगा कि नहीं, लेकिन मैं आपके साथ ज़रूर हमेशा रहूँगा इस चीज़ के अंदर। तो प्रसाद का चैनल है, अभी मैं बताऊंगा उनके साथ जुड़ के, बहुत अच्छा आर्किटेक्ट है, उन्होंने डिज़ाइंस दिए जो मैं साइड में भी ला के दिखा देता हूँ, सिटिंग का, मेरे कॉन्फ्रेंस रूम का, लाइक स्टूडियो का, सब प्रसाद ने बहुत बढ़िया बनाया और बहुत टैलेंटेड बंदे हैं। सो अगर आप चाहते हो ये सब चीज़ों की जर्नी मैं आपको दिखाऊं, हमारे वी मेक क्रिएटर चैनल पर रहे कि एटलीस्ट हमारा स्टूडियो जब फाइनल बन जाए, जब वीडियो आए तो उसकी एक जर्नी अपने चैनल पर रहे और आप देखना चाहते हो, तो मैं चाहूँगा मैं कमेंट में आप या तो येस या फिर नो, जितना दिल हो, अगर नहीं है तो मैं नहीं भी दिखाऊंगा, एक ही वीडियो बना के दिखा दूंगा। अगर हाँ कि क्या पूरा प्लान अप होता है, कैसे चीज़ें होती है, एक्वेस्टिक फॉर्म कैसे लगता है, सारे कुछ चाहते हो तो कमेंट में बताना, मैं प्रॉपर आपके लिए वो लेके आऊँगा। सो वीडियो चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा येस चाहिए तभी वो हो पाएगा। सो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।